के बारे में कि पानी पहले क्या करना है आपको खुला लेना है और उसमें एक चमस ये चैपती क्या करना है डाल देना है और हो सके तो ये हिमलायाज पिंक साइट है इसमें पानी के हिसाब से थोरा नमक क्या करना है डाल देना है और दस मिनट ढख करके छोड़ दिए फिर प्रेक्शन का पीने वाला प्रोड़क्ट है काच के ही गिलास में पीना है समझें तो इसको पीजिएगा तो सबसे पहले आज लोग गाइस से बहुत परियसान है हर घर में गाइस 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 प्रेंट डी एस आर सब चल रहा है लेकिन काम नहीं कर रहा है तो हमारा जो यह रिसी गैनोटी है यह बहुत ही अच्छा काम करता है आपको गाइस पर कहिएगा बहुत जल्दी ठीक कर दें सो बात नहीं है अब कितने दीन से है तो धीरे धीरे टाइम लेगाओ और इसका काम है कि सबसे पहले गैस ऐसी डिटी को क्या करेगा कंट्रोल करने का काम करेगा क आपके सरीर के अंदर जो हवा पानी भोजन के माध्यम से बहुत सारे अच्रा कच्रा गंदगी जो गया हुआ है उस कच्रा गंदगी को यह ढूंड करके क्या करता है सरीर से बाहर निकालता है जैसे हम आप अपने घर को डेली क्या करते हैं साप सफाई करते हैं तो हम अपन क्या करता है कि जब इसका हम सेवन करते हैं बना करके तो ये अंदर से लीभर से किड़नी से आथ से जहां जहां पर कच्रा गंदगी केमिकल सब जा करके बैठा हुआ छुपा हुआ है उसे ढूंड ढूंड कर क्या करता है शरीर से बाहर केसाब के माध्यम से पैखाना के माध् कि में आपके बोडी में काम करना चालू करेगा फिलचल पैदा करने का मतलब यह गूट साइन है कि जब यह आप डी एक्षन का आरजी जील गैनोडर्मा युक्त प्रोड़क्ट उप्योग करना चालू कर देते हैं तो हो सकता है शरीर के हिसाब से एक से दो दिन पांदीन दोस दिन में आपके सरीर में कुछ न कुछ करना क्या करेगा यह चालू कर देता है गाइस है तो लगेगा आपको गाइस क्या हो गया है बढ़ गया है लूज मोसन हो जाएगा सर में दर्द आए जाएगा चक्कर आजाएगा कमजोरी महसूस होगा कु इसको पीते रहना है और जिन्हों ने आपको यह प्रोड़क्त दिया उसका आप कांटेक्ट नमर ले लिजे और हो सके तो ऑफिस से चाहे हमारा चाहे बवलु सरकान नमर ले लिजे इस तरह का सिंटम आपके बोड़ी में आ रहा है तो आप कॉल करके हम लोगों से सलाह ले सकते हैं कि सर यह यह प्रोब्लेम इसको पीने खाने के बाद हो रहा है तो हम लोग आपको बता देंगे कि इसको खाते पीते रहे कोई घवड़ाने की बात नहीं है क्योंकि गैनोडर्मा जब प्रोब्लेम है शरीर में कि दर्द बढ़ गया अचानक नहीं वो ठीक हो रहा है नहीं सोह पा रहे हैं तो आप एक अंग्रेजी दबा पेन किलर डॉक्टर के सलाह से ले सकते हैं लेकिन दबा को आईसे नहीं कि भोजन की तरह उसको हमें क्या करना है खाना है नहीं तो स्वैर्णya क्षाइब गर देगा यह रिसी गैणवटी होरी एक आद्मी को चाहिए जब आप नौर्मल समस्या में हैं यह रिसी गैणवटी और यह जो एसल कि बारे बहुत अच्छा तरीका से हमारे बबलू सर बताए है कि ये क्या है कि हमारा आपका संतुलीत अहार है ये भोजन है कोई दवा नहीं है इसमें 120 कैप्सूल है अभी इसमें से 10-15 हम खा भी लेंगे तो कोई समस्या हमारे शरीर में नहीं होगा सरीर को जितना चाहिए ले लेगा बाकी बेश्ट पदार्थी रुप में खाना से बाहर निकाल देगा कोई नुकसान नहीं है लेकिन अगर इसी जगह पर केमिकल वाली टैबलेट अगर एक पता यानि 120 हो रहाता है खा लेंगे तो हमारे सरीर का जो है वह क्या करेगा बहुत नुकसान दे जाएगा हमको तो यह कोई दवा नहीं है यह हमारा आपका भोजन है तो खास करके आप लोगों में महिलाओं में क्या होता है कि प्रूश की अप्यक्षा महिलाएं ज्यादा क्या होती है कमजोर बिमार मथा में चक्कर यह सब बराबर रहेगा गैस प्रोब्ले समझ गए तो इनके लिए क्या है यह बहुत ही बढ़िया चीज है कि यह खून की कमी को कभी शरीर में नहीं होने देगा अगर सुबह में नस्ता करने के बाद अगर आपका वेट कम है दुबले पतले हैं तो नस्ता करने के बाद कम से कम तीन सुबह में और तीन रात में क्य खाने से आधा घंटा पहले इसमें से तीन कैपसूल क्या करना थंदा पानी के साथ ले लेना है जिसके सरीर में ज्यादा वेट है तो खाना खाने से आधा घंटा पहले क्या करना इसका से बन करना तीन कैपसूल चाहे सुबह में हो चाहे रात में तो यह धीरे-धीरे क्या करे करेगा मेंटेन करेगा लॉस करेगा यह हमारे भोजन में जो चीज का कमी है कमी को क्या करता है पूर्ती करता है कभी भी आपके शरीर में खून की कमी नहीं होने देगा कमर में कभी जो दर्द होता रहता है यह पोशकतत की कमी से हो रहा है इसको खाने पीने के बाद आपके श खिला सकते हैं तो यह जो दो बेसिक प्रोड़क्ट है यह रिसीगैनोटी और यह एस्पैलना सभी के लिए जरूरी है आपके परिवार में इसका पानी हर एक इनसान को पीना चाहिए क्योंकि इसका पानी अगर आप पीते रहते हैं तो गंभीर बिमारी में आपके सरीर को कभ मैं जाने नहीं देगा तो पीना चाहिए कि नहीं पीना चाहिए और बहुत दिदी लोग इसको दो महिना चार महिना छे महिना से पी रही है तो क्या बताए आप लोगों को इसको पीने के बाद फाइदा हुआ है कि नुक्सान हुआ है फाइदा ही फाइदा है और जो कभी नहीं पिया न देखा उसको लगेगा कि यह ठकने वाला है तो उस पर हमें नहीं जाना है क्योंकि हमने इसका उपयोग करके देखा है इसका फाइदा हम जानते हैं, वो नहीं जानता है, ठीक है तो इस दो चीज़ को लगातार क्या करना है, इसको जब तक आप धर्ती पर रहीएगा, जिंदा रहीएगा, तब तक इस दोनों चीज़ को क्या करना है, नहीं च्वर ना है, समझ गए, और यहां पर जो यह RG और GL है, इसका मेन प्रो आप इसे स्वेक्षा से एक पेर कुछ नहीं हो रहा है एक पेर आप ले सकते हैं अगर पैसा है अगर पैसा आपका नहीं है आपके पास पॉकेट एलो नहीं करता है तो तीन साथ रुपया ही लगाना है क्योंकि दो परसेंट गैनोडर्मा इसके अंदर में भी है वह हंड्रेट परसेंट है तो हंड्रेट परसेंट कभी किसको दिया जाता है यह हंड्रेट परसेंट आर्जी जियल जब कोई क्रोनिक बिमारी में चला जाता है कि दू साल चार साल जूज रहा उस बीमारी को ले करके कोई डिवीटीज में है गठिया में है कैंसर में बहुत पुराना हो गया है दवा खा रहा है कुछ दिन ठीक रहते हैं फिर समस्य आ जाता है तो उस समय में हम लोग क्या कहते हैं कि आप आरजी दियल कम से कम छे मैंना साल भर क्या करना इसक इसका काम है कि आपके सरीर से तमाम कच्रागंदगी को बाहर निकाल देना ठीक है तो कितने आदमी चाहते हैं कि इस एस्परुल्ड ना यह एस्परुल्ड ना और चैपति को जीवन भर जब तक जिंदा रहेंगे तब तक उप्यो करेंगे एक बार जोड़दार ताली लग है कि आपके सरीर में टच करेगा जमाज गए इस दो चीज़ को एकदम गांठ बान लिजे कि हर हाल में इस पानी को अपने पड़िवार में डियक्शन का यह रिसी गैनुटी है इसको हम उप्योग करते रहेंगे तो कभी भी आपके सरीर में गठिया कैंसर पथरी बहुत सा इसा डिजीज हो रहा है जो आपको होने नहीं देगा उसके बाद देखिए यह नोनी है